अग्सर डिरेक्ट सेलिंग में नेट्वर्क मार्केटिंग में एक सवाल आता है हमारे सामने कि सेलिंग करे या नेट्वर्किंग करे रिकूट करे वगर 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 अगर आप पांच मिनिट वक्त दे और इस वीडियो को देखें शायद आपका डाउट क्लियर हो जाएगा आपको समझ में आ जाएगा कि कौन सा रास्ता बहतर है। So here we go! Hello ladies and gentlemen, Selling या networking? बहुत common सवाल है, बहुत common doubt है in the world of network marketing, in the world of multi-level marketing. हर कोई दुविदा में है कौन सा जादा बहतर है करना, किसके पीछे जादा hard work करे, focus करे, etc. आए मैं आज आपको एक example देता हूँ, शायद आपका ये doubt clear हो जाए। For example, कोई अगर मुझे कहता है आपके, कि अरिदम जी आपके पास दो बहुत अच्छा टालेंट है, कि आपका voice बहुत अच्छा है, और आपका communication बहुत अच्छा है, voice and communication, दो टालेंट. तो इन दो टालेंट की वज़ए से, मेरे ही मोहले का एक club से कोई आता है, और कहता है कि अलिदम जी हमारे यहाँ पे बच्चों का drawing competition होगा, ladies का मंबत्ती जलाना वगरा ये सब होगा, तो आप अगर इस program में announcer बने, तो बहुत अच्छा होगा, हम आपके लिए एक packet of sweets, शायद कोई flower bouquet वगरा देंगे, it will be great. और सेम डे, कोई और आता है मेरे पास, from some famous TV चाहिए, और कहता है कि हम KBC जैसा एक show यहाँ पे करने वाले हैं, तो आपका voice बहुत अच्छा है, आपका communication बहुत अच्छा है, आप अगर यह show host करें, क्योंकि हम चाहते हैं कोई celebrity नहीं, कोई new person को break दे, तो मुझे कौन सा option लेना चाहिए? इम्मीडियेटली आप कहोगे कह रहे, आप KBC वाला option लीजिए, क्योंकि उसमें name, fame, पैसा, सब कुछ मिलेगा, और यहां पर तो सीद महले में, आप बच्चों के लिए और वहां के लेडिस के लिए, एक program announcer बनके रह जाओगे, है ना? तो सवाल क्या था कि मेरे पास दो talent है, voice and communication, और उसी को use करके, या तो मैं सिफ अपने महले तक सिमित रह सकता हूँ, या फिर एक all over India में famous personality बन सकता हूँ, बहुत पैसा भी earn कर सकता हूँ, है ना? Now just let's get into the sellers and network का इस doubt में, यह discussion में, ठीक है? तो seller जो अच्छा sell करता है, उनका क्या talent रहता है? दो चीज़ है, communication skill, और लोगों को convince करने का skill, और उसी तरह, एक networker के पास, यानि जो अच्छे से recruit कर सकता है, उनके पास क्या talent रहता है? वही दो चीज़ है, communication and convincing skill. अब, वही दो skills को use करके, अगर एक seller हर महीने 500,000, 12,000, 2000 कमाता है, और वही skills को use करके, अगर एक networker, 1000,000,000,000 कमाता है, कौन सा बहतर है? सोच के देखिए, क्योंकि ultimately, एक seller भी महनत कर रहा है, for one thing, और एक networker भी महनत कर रहा है, for that thing only, और वह चीज़ क्या है? जी हाँ, money, हर कोई इसी के लिए महनत कर रहा है, तो सवाल ये है, कि आप hard work कहां पे करे, किस काम के लिए करे, और एक जलग मैं आपको दिखाता हूँ, कि Oriflame actually क्या दे सकता है आपको? तो देखा आपने, क्या लगता है, कि इतना सारा cash award, ये glamour, ये recognition, foreign ribs, सिर्फ product sell करके मिल सकता है? जी नहीं, product sell करके सिर्फ 1000, 2500, 2500 पे, अपनी जिन्दीगी को मत रोकिए, और इस फ्लिम का total benefits अगर लेना है, तो लोगों को invite करें, उन्हें train करें, develop करें, recruitment करें, और ये सब कुछ आसल करें, so decide now!